कि आज का हमारा टॉपिक है क्लासिफिकेशन सिस्टम ऑफ लिनियस हचिंसन एंड बेंथम और आज लिनियस सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन इनका जो लिनियस जो नाम है इनका पूरा नाम कैरूलस लिनियस है इन्ही को हम लोग फादर ऑफ टैक्सोनोमी कहते हैं वर्गी करण के जनक या वर्गी करण के पिता यह कैरूलस लिनियस जो है यह स्वीडेन में पैदा हुए थे और इन्होंने अपनी अधिकतर प्राई इंग्लैंड में की यॉरोप में की और बाद में यह जो है शुदें में ही बहुत ही फेमस यूनिवरसिटी है यूनिवरस्टी ओफ उपासला यह आज भी बॉटनी की स्टड़ी के लिए सबसे बेस्ट यूनिवरसिटी है थे टो इस यू न से पैदा हुए है। तो वहां पर जो कैरोलस लीनियस थे यह मेडिसीन और बॉटनी दोनों के यह प्रोफेसर थे और जो कैरोलस लीनियस थे उनका पूरा नाम था कार्ल वॉन लिनी जब इन्होंने जो है आपको पता होगा कि जो बाइनोमियल सिस्टम ऑफ नॉमन क्लेचर है नामकरण जब हम करेंगे पहला नाम स्पिसीज का और दूसरा नाम स्पीजिज का होगा उसी बेसिस पर इन्होंने भी अपना अक्षरह था कार्ल वॉन लिनी उसको उन्होंने स्पिलिट किया और इसको कर दिया थीक है इन्हों ने तीन किताबे लिखी है बहुत इंपॉर्टेंट किताबे हैं एक तो सिस्टीमा नेचुरी किताब लिखी थी सिस्टीमा नेचुरी किताब में इन्होंने जो है classification दिया था all known plants, animals, इन सभी का जो है and minerals इनको भी इननों झो है classified किया था फिर जो दूसरी किताब थी वह थी genera plant theorem इसमें उन्होंने जो इनको जितने भी प्लांट जेनरा के बारे में पता था उसके बारे में उनको लिस्ट किया उसको डिस्क्राइब किया और फिर लास्ट में जो है इनकी बुक आई थी स्पिसीज प्लेंटेरम जिसमें कि उन्होंने जो है यह सबसे फेमस बुक थी स्पिसीज प्लेंटेरम जिसमें कि इन्होंने all known species को describe किया था लिनियस system of classification इनका जो system था यह artificial system कहलाता है जिसमें कि केवल एक या डो character के आधार पर पूरा classification किया जाता है ठीक है तो लिनियस ने artificial system को follow किया और basically इनके classification को sexual system of classification भी कहते हैं क्योंकि इन्हों प्लांट के sex organs के basis पर उनको classify किया था ठीक है sex organs यह नहीं एंथर्स और कार्पिल इन्होंने अगर हम देखा जाए तो प्लांट को उन्होंने 24 classes में define किया कितने 24 classes में define किया on the basis of character of stamen stamen के character पर इन्होंने 24 classes में होने डिवाइदे आप यह थे स्विशी एंटेर में यह 24 classes और ओनेंड्रिया डायंड्रिया ट्रायंड्रिया मतलब एक स्टेमन डू स्टेमन ।्रायंड्रिया थी स्टेमन Teterandria, 4 Stamen, Pentandria, 5 Stamen इस तरहे करके करते जो उन्होंने फिर ICOSA, Andria, Polyandria, Di-Dainamia, Tetradainamia, Monadalphia, Diadalphia, Polyadalphia करते करते और सबसे लास्ट में इन्होंने Cryptogames को रखता Cryptogames मतलब Non-flowering Plants, Flowerless Plants, सबसे लास्ट में इन्होंने जो है जो क्रिप्टो गेमिया-क्राइस था इसमें डौन-फ्लावरिंग-ब्रान्स जिससें港 कि टे riots पाइट घिम्नेवकशार क्वाइट्स और शरण एक चा अर। तो बन MONे बातल है कि अन्होंने इन्हों तो बन टृटउ टू थ्री जों और यह लास्ट में क्रिप्टोगैमिया जिसमें कि नॉन फ्रावरिंप्रांट सब्सक्राइब फिर इन क्लासेश को फर्दर सब डिवाइट किया था ऑन दे बेसिस ऑफ कार्पिल जिसमें की ओब्री होती लिए ठीक है एनि कि फीमेल रिप्रड़क्टिव करेक्टर के आधार पर इन्होंने फिर इन 24 फर्दर सब डिवीजन सब इन्होंने डिवाइट किया यह लिनियस का में इसमें इनकी जो मेरिट और डिमेरिट देखी जाए तो उस समय जो है अकर देखा जाए इसका क्लासिफिकेशन सिस्टम 1753 में आए काफी पुराना आज से 300 साल पहले लगव लोगों को जो नौलेज ती उस नौलेज के आधार पर इंका जो क्लासिफिकेशन सिस्टम था बहुत लोगों कि लेकिन बाद में इसमें काफी मोडिफाई किया गया तो यह दहा गया कि केवल एक क्लासिफिकेशन है वो ठीक नहीं होगा जिसको की लिनियस ने अपने क्लास सिस्टम के बाद काफी बात जो है बेंथम एंड हुकर का क्लासिफिकेशन आया बेंथम एंड हुकर के बाद जो क्लासिफिकेशन आपके सिलेबस में है वो है हचिंसन्स क्लासिफिकेशन हचिंसन इनका पूरा नान था जॉन हचिंसन और यह जो है कीव हर्वेरिया रॉयल गार्डन है कहां पर इंग्लेंड में उसी क्यू बॉटिकल गार्डन में उस बॉटिकल गार्डन अपना एक हर्बेरियम हर्बेरियम मतलब जहां पर पौधों को सुखा करके उसकी शीट पर लगा करके उसका टैक्सोनॉमिक डीटेल लिखके सुरक्षित रखते हैं तो इन्होंने अपना जो क्लासिफिकेशन सिस्टम है यह एक अपनी बुक में पब्लिश किया उस बुक का नाम था दे फेमिली जो फ्लावरिंग प्लांट्स यह बुक इन्होंने दो वॉलूम में पब्लिश की फर्स्ट वॉलूम 1926 में आया और जो सेकंड वॉलूम है 1934 में इन्होंने डाइकॉड को क्लासिफाइब किया और सेकंड वॉलूम में मोनोड को क्लासिफाइब किया और इस बुक का जो लास्ट रिवास एडीशण आई था वह आया था 1973 में जेस्ट इनकी डेथ के एक साल बाद इनकी डेथ 1972 इन्हों ने जो अपना क्लासिफिकेशन दिया जॉन हचींसन ने यह 24 प्रिंसिपल्स पर आधारिक था और जिसमें से कि जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं 24 प्रिंसिपल्स में से सबसे पहले इनका जो क्लासिफिकेशन का ने आधा था इन्हों ने यह माना कि जो अंजी योप्वॉथ मांची संची और इंशंट दम तक इनका ईंसेस्टर है जो पूर्वज एंखी पूर्वज से जी मरें कि उचने उनफ्तिक और शी जो लखने इन्हों यह माना कि जो लिएऑंग जेऊ से है उध्यमिलि मैंगनो एसे हैं कि यह सबसे पहले जो जो ग्युरस ऐसमें सबसे पहले जो लिएग और यह मोनोकॉट से प्रिमिटिव मतलब पहले डाइकॉट का इवलुशन हुआ है इन्होंने अपने क्लासिफिकेशन में दो इवलुशनरी लाइन एंजियो स्कॉप्स के दो इवलुशनरी लाइन कंसीडर किये एक लाइन था लिगनोसी और दूसरा लाइन था हर्वेसी लिगनोसी में इन्होंने उन को रखा जो की वूडी थे वूडी मतलब जिसमें लकडी होती है ऐसे अव को मैं लेक्टा घूरा और दूसरा हर्वेश जिसमें यह वूड एबसेंट होता है प्लांट जो है हर्वेशियस यानि शाकी यह पौधे होते हैं तो उन्होंने जो है इंजियोस पंप्स में दो इवलूशनरी लाइन डेवलप किया एक लिग्नोसी लाइन यानि कि वो प्लांट जिसमें कि वूड प्रजेंट होता है और दूसी ल जो ने फैन्रोगेम्स यानि जो फ्लावरिंग प्लांट्स है फैन्रोगेम्स यह फैन्रोगेम्स है इसको इन्होंने दो फाइलम में डिवाइड किया जिम्नोसपर्मी एंड एंजियोसपर्मी यह क्या है फाइलम दो फाइलम है अब एंजियोसपर्मी को इन्होंने दो सब फाइलम में डिवाइट किया Dicotylidans and Monocotylidans को इसमें इनों ने दो डिविजन रखा गया अगर Dicotylidans को दो डिविजन कौन कौन सा लिगनोसी और हर्भेसी डिविजन में रखा, कि इन्हों ने टीन डीजन अब आते डाइक उड़ाइकवाइच विभिजन कौनगों से लिग मों सी इथा अब लिगनोसी को इन्हों ने 54 ओर्डर में डिवायड किया यह यानि ऐसे प्लांट बेजिएट है नमबर वन पे कौन से था और दूसरा ओर्डर था और इस तरह करते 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 इन्होंने 54 54 ओर्डर था वर्बे नियल्स ओर्डर जिसमें की फेमिली वर्बेनेसी आती है सागौ जिसमें आता है तो एक से लेके 54 तक बन टू 54 ओर्डर इन्होंने जो है लिगनेसी में रखे फिर हार्बेसी में इन्होंने 54 के बाद जो 55 55 ओर्डर था वो रेनेल्स से सुरू हो ठीक है ना रेनेल्स से लेकर के लास्ट में 82, 82, 82 सेकंड जो ओर्डर है वो है लेमियेल्स ओर्डर, ठीक है न, तो यहां रेनेल्स से सुरू होता है, हर्बेसी रेनेल्स से सुरू होता है, लेमियेल्स पर खतम होता है, लिगनोसी कहां से सुरू होता है, मैगनोल्येल्स से सुरू होता है और बर्बेनेल्स पे खतम होता है तो लिगनोसी में फिफ्टी फुर ओर्डन्स और हर्बेस्ती में ट्वेंटी एट ऑर्डर सांते कि एक वैंना तूर्ड немнож वे जनदिये केलिसी फेरी विसरा है और तीसरा जो डिवीजन आ वह क्रॉमि लोरी में ऐसे प्लांथ को रखा मोनो कॉट के जिसमें डिस्टिंग्ट कैलिक्स एंड को रोला फ्रेजेंट थे ठीक है ना उनको रखा कैलिसी फ्लोरी में और पहला ओर्डर था ब्यूटोमेल्स लास्ट ओर था जिंजिवरेंस यानि कि 82 कहां तक था हर्वेसी से 83 कहां से सुरू होता है मोनो कॉट के क्लेसी फेरीyes 83 कहां तक जाता है 95 गिंजिवरेंस फिर जो को रोली फेरी है इसमें सेपल राण पेटल यस्ट्रॉक्टर आड शेप कैल्सी फेरी में केलिसी फेरी में डिस्टिंग्ट यहिंद किलिक्स को रोला का शेब है देख कैंप जा पता सकते हैं गालिक्स यह काई ली sistersoh तो एक में क्या हुआ किसेप्टलन को रूदे जो आफी कें पता नहीं सकते हैं इसे उन्हों से को रोली फेरी में रखा और इसमें इन्होंने जो है इस्तार्टिंग क्या ओर्डर ले लिये कि खतम कहां होता था ओर्किडल सबस्था होता है और्किडेल्स पर खतम होता है। फिर नेक्स इसमें थर्ड डिवीजन दिया मोनो कॉटिलेडन में हर थार डिविजन था गुलूमि फ्लॉरी में जो इंपॉर्टन करएक था कि ऐसे प्लांट्स जिसमें पेरियंद कावी रेडियूस्ट थे चोटे पेरियंद थे लूमस्के फॉर्म में थे रिडियूस्ट पेरियंद को हम लोग जो बूलते हैं त इसमें जो है इंपोर्टेंट जो आदर आदर आते हुए जंकेल साइप्रेल एंड ग्रेमिनी फेमिली को इन्होंने जो है फ्लोरी में रखता तो यह इनके क्लासिफिकेशं का आउटलाइन उनका सिस्टम काफी सिंपल ने कुछ ने क्लासिफिकेशन सिस्टम की अगर हम मेरिट की बाद करें तो सबसे पहले क्लासिफिकेशन सिस्टम जाए इनके क्लासिफिकेशन की मेरिट है कैसा क्लासिफिकेशन आफ फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन इस इसमें क्या था इन्होंने प्रिमिटिव और मैकनोली इसको सबसे पहले रखा यह दे कि सबसे पहला जो order इंके classification का था number one मैगनोलियल्स यानि primitive घ्रूप को सबसे पहले classification में रखा ठिक डाई इसमें फिर हर्वसी में भी जो सबसे primitive ठा हर्फ में रेनेटल्स ओर उसको इन्होंने सबसे पहले रखा तो रेनेल्स को इन्होंने हर्वेशी में हर्वेशी में प्रिमिटिव रखा और इनोंने मैग्नूलियसी को प्रिमिटिव रखते हुए सबसे पहले उस गरुप को रखा जह की क्लासिफिकेशन का एक मेरिट ओन ति उन्होंने अपने यूनी जे phảiलावर से एक की strap वावर फिर मों औरूसरी मेरीट थी सिरुत शहीं आです पहलते आइसे सब्सक्र चेल st लावर्शंट है को एक ग्रूप खिलावर जिस्में usted टो एमएंटी फ्लोरी में जो फेमिली आते है जैसे ऑक का पेड़ होता है जिसमें वॉलनाट्स आते हैं कई सैलेकेसी जिसमें की जैसे सेलिक्स के प्लांट आते इसको इन्होंने एडवांस फीचर मारा ठीक है ना और इसको रोजेल्स के पास रखता यह इनका जो है एक एडवांस फीचर था जो कि इनके पहले जो वरकर थे उन लोगोंने ऐसा अरेंजमेंट नहीं दिया था इमन टी फ्लॉरि का तो चुक्कि इन्होंने यह चेंजर उसको बढ़ा करके नोहोंने फेमिली से सबस्ताइब में कर argued either इक एड टीर नियू ने यह माना कि जो की मोनो कॉड्ट की और लिस्टेज का ही मीझेंट जो रहा था फ्रिट में पहले डाई में रहा था सभूौत ने से तुरंथ मोकॉट का इविलूशन हो गया ज्यादा टाइम में नहीं लगा और जो मोनोकॉट का एविलूशन हुआ वह रेनेल्स ग्रूप-like प्लांट्स से इनका इविलूशन हुआ यह जो रेनेल्स, से हर्वेशी ग्रूप आफ प्लांट्स हैं इन्हीं से हुआ आप यह देखेंगे कि जितने भी वोडी प्लांट है और मोनोकॉट में अधिकतर कुछ को छोड़ दीजे तार और नारियल को अगर आप छोड़ दीजे तो अधिकतर मोनोकॉट प्लांट्स जो है हर्प सी है इसका मतभी इंडिकेट करता है कि यह जो है हर्वेशी टाइप के एंसेस्टर से इनका इवलूशन हुआ है तो यह इनके क्लासिपिकेशन की मेरिट अब इसटो मेरिट हैं दीजें देमेरिट के ऊपर मेंने उपर लाल रंग से लिखाً हुआ है इन्होंने क्या किया और रहे निए जो है अलग अलग गूर्फे डाल ली लिग्नोसी कुछ को हर्वेशी में गर इस पाने यह जो की गलत यह लगवग माना जाता है कि तीनों गुरुप जो है लगवग लगवग एक जैसे एंसेस्टर से इनका एवुलूशन दूसरा जो दिमेरिट था जो एंजोस पाँ पॉड़ूशन मतलब एक से जादा एंसेस्टर से अलग-अलग डाईरेक्षन में इन्जोसां का एवुलूशन है इसका evolution monophyletic नहीं है पिर इन्होंने लिखा कि जो monocorps है monocorps का यह वाला point monocorps की origin है वो भी monophyletic है जिसमें से कि इनकी origin renails like ancestor से हुई है लेकिन आजकल यह माना जाता है कि जो monocorps की origin हुई है वो renails से नहीं बलकि इनकी भी origin जो है polyphyletic origin हुई है ना कि monophyletic origin हुई है तो यह इनकी classification system के जो है कुछ important merit and demerit है जो की आपके examination के point of view से और B.A.C. में जानने के point of view से important तो यह चीज़े आप लोगों को अपने दिमाग में रखनी है और इसी के according अपनी preparation करने है objective type of questions के लिए इसी के साथ ही यह आज का हमारा जो topic है यह खतम होता है बाकि हम लोग next topic में मिलें किसी को कुछ पूछना है या कोई doubt है तो आप लोग पूछ सकते हैं अपनी बादर सकते हैं